जय हिंद, BajrangiStudyPoint में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आप सब लोगों को UP Police Re exam की डेट पता चल चुकी होंगी और आप सभी लोग अपने अपने लेवल पर तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन एक ये स्टैंडर्ड बनाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है कि कितने नंबर को हम लोग बेस मानकर तैयारी करें। यानी हम लोग पढ़ते तो जाते हैं और मॉक टेस्ट भी देते रहते हैं, लेकिन ये नहीं पता रहता है कि कितने नंबर आने पर हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग उसी को डिस्कस करने वाले हैं, यानी हम लोग कट ऑफ पर चर्चा करने वाले हैं और बात करेंगे कि इस बार की कट ऑफ क्या रह सकती है और फाइनल सिलेक्शन कितने नंबर पर मिलेगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात, क्या जो री एग्जाम हुआ है इससे कितना फर्क पड़ेगा, क्योंकि देखिए जब पहले हुआ था तो लगभग डेढ़ महीने का टाइम था, तो उसमें कट ऑफ का आंकड़ा कुछ और लगा था, लेकिन इस बार लगभग छः महीने से ज़्यादा सभी को टाइम मिल गया है। तो इस बार कट ऑफ कितनी जा सकती है और जो अब की का टारगेट है वो हमें कितने का रखना होगा, यानी क्या नंबर हमें मानकर तैयारी करनी होगी जिससे हम लोग फाइनल सिलेक्शन पा सकें। तो इस वीडियो में हम लोग कुछ एनालिसिस के साथ बात करेंगे कि फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है और हम लोग किस नंबर को बेस मानकर अपनी तैयारी करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करें कि क्या री एग्जाम से फर्क पड़ेगा, तो हाँ, री एग्जाम से फर्क तो बहुत पड़ेगा, लेकिन अब सबसे बड़ी बात है कि री एग्जाम के कितना फर्क पड़ेगा। यानी एक बात तो होती है कि हाँ ठीक है री एग्जाम हुआ तो कुछ फर्क पड़ेगा, लेकिन कितना फर्क पड़ेगा, यानी लोगों की तैयारी में क्या नई चीज़ें ऐड हुई हैं और लोगों ने कितना किस पे फोकस किया है, इस पे भी बात करते हैं। तो देखिए, जैसे पिछला टाइम था तो उसमें लगभग डेढ़ महीने का समय मिला था हमको एग्जाम के लिए, लेकिन उसके बाद जब पेपर कैंसिल हुआ तो सभी के पास लगभग छः महीने थे और सभी के पास थे तो आप सब आपके पास भी रहे होंगे, तो यानी सबके पास छः महीने का समय था। अब इस छः छः महीने में देखिए कोई बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं रहा, क्योंकि देखिए जब एग्ज़ाम की डेट आती है तभी लोगों को डर लगता है या तभी लोग सीरियस होते हैं। उसके बाद जब एग्ज़ाम कहीं दूर चला जाता है कि अरे ठीक है आगे तो एग्ज़ाम होना ही है और अभी डेट वेट कुछ फिक्स नहीं है, यानी छः महीने बाद एग्ज़ाम होना है, तो लोग फिर निश्चिंत हो जाते हैं कि ठीक है यार एग्ज़ाम तो है ही, आगे पढ़ लेंगे। और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने जिस दिन से पेपर कैंसिल हुआ उस दिन से अपनी तैयारी शुरू कर दी थी। तो दो कैटेगरी के लोग हैं, एक तो कि ठीक है आगे पढ़ लेंगे और अब जब एग्जाम की डेट आई है तब उन्होंने पढ़ना शुरू भी कर दिया है, और दूसरे जो लगातार छः महीनों से कुछ ना कुछ पढ़ते आ रहे हैं। तो भाई जो लगातार कुछ ना कुछ, हम मैं कह रहा हूँ अगर एक ही या दो ही घंटे मान लो कुछ पढ़ते आ रहा है तो थोड़ा बहुत तो फर्क पड़ेगा ही। जैसे पिछली बार का टारगेट यही रखा था कि अगर 110 क्वेश्चन आपके सही हो गए, यानी अगर 220 नंबर आपके आ गए, 220 के आसपास या दो चार नंबर कम भी हैं, तो आपका सिलेक्शन पक्का है, यानी एक सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह नंबर के आसपास आपका सिलेक्शन कंफर्म हो जाता और फाइनल सिलेक्शन था कि आपका 215 नंबर में फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। तो ये तो पिछले बार का अनुमान था। तो हमें अब इस बार किस स्टैंडर्ड को मान के तैयारी करनी चाहिए, यानी कितना टारगेट हम लोग इस बार रखें। तो देखिए, जैसे पिछली बार अगर 215 का आपने टारगेट रखा था या 215 आपके आए थे या आपने 215 को बेस मानकर तैयारी की थी, तो इस बार आपको 10 नंबर कम से कम बढ़ा लेने हैं या 10 क्वेश्चन बढ़ा सकते हैं आप। लेकिन अगर आप यहाँ 10 नंबर बढ़ा लें तब भी ठीक होगा कि अगर आप का टारगेट मान के रख रहे हैं तो फिर आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। देखिए, कहना बहुत आसान है कि 215 220 कुछ नहीं होता है, लेकिन जब एग्जाम में बैठो, प्रेशर झेलो, उसी लिमिटेड टाइम में डेढ़ सौ क्वेश्चन भी करना है, ठीक है, टाइम को मैनेज भी करना है, क्वेश्चन गलत भी ना हो यानी नेगेटिव भी हमें ध्यान रखना है, सारे गोले भी सही से भरने हैं। हमने क्वेश्चन तो सही कर लिया लेकिन गोला ही गलत भर गया तब भी दिक्कत है। तो हर चीज़ का प्रेशर होता है एग्जाम टाइम में, और समय दो घंटे पता ही नहीं चलता कब बीत जाता है, तो सबसे बड़ा टाइम, टाइम का, समय का ही रहता है। तो इसलिए अगर आप लोग 225 मतलब एक स्टैंडर्ड मान के तैयारी कर रहे हैं, या 220 भी आप मान सकते हैं, 220 प्लस अगर आप हैं तो आप सेफ हैं, क्योंकि इसमें दो कट ऑफ लगनी है, एक तो फिजिकल के लिए लगेगी यानी रनिंग के लिए या मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, तो उसमें कट ऑफ थोड़ा कम जाएगी, उसके बाद जो लोग फिजिकल क्वालिफाई कर जाएंगे उसके बाद फाइनल कट ऑफ लगेगी। यानी अगर आप 210 215 प्लस हैं तो मतलब ये एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, और अगर आप 220 प्लस हैं तो आप अपने आप को कंफर्म मान लीजिए कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि 220 का मतलब यहाँ पर हो जाएगा लगभग 70 परसेंट से ज़्यादा, हाँ तीन सते इक्कीस, और ये लगभग तिहत्तर परसेंट आप मान के चलिए कि तिहत्तर परसेंट में आपका सिलेक्शन होगा। तो अगर 220 नंबर आ रहे हैं तो आप एकदम सेफ जोन में हैं, और आप 230 का टारगेट रख के तैयारी करिए, क्योंकि अगर आप 230 टारगेट रखेंगे तो ज़रूरी नहीं कि वही टारगेट अचीव हो जाए, ऐसा मान के चलेंगे तो उसी के हिसाब से तैयारी करेंगे, और फिर एग्जाम में एक दो नंबर तो कम हो जा ही जाएंगे, तो इसका मतलब आप 225 तक मान के तैयारी करिए। फिर बात यह आती है कि फाइनल कट ऑफ क्या रहेगा इस बार का। तो इस बार का फाइनल कट ऑफ यही रहेगा कि आप अगर 110 से 115 क्वेश्चन तक कर ले जाते हैं, 115 क्वेश्चन, तो फिर आप बिल्कुल सेफ हैं, आपका फाइनल सिलेक्शन होने से कोई रोक नहीं सकता है। यानी 220 प्लस नंबर आपके होने चाहिए, तब आप अपने आप को श्योर मान सकते हैं। और इससे कम है तो आप मतलब डाउट में रहेंगे कि पता नहीं यार फाइनल सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, और फाइनल मेरिट कितनी बढ़ जाए ये भी नहीं पता होता है। तो आप 220 को, को एक स्टैंडर्ड मान लीजिए और इसी के हिसाब से अपनी तैयारी जारी रखिए। और जितना आपने पिछली बार में स्कोर किया था, उम्मीद यही करिए या कोशिश ये करिए कि दो चार क्वेश्चन इस बार बढ़ा के ही आइए। यानी अगर आपने पिछली बार 100 क्वेश्चन किए थे, अगर मैं मान लूँ, तो कम से कम इस बार 105 या 110 तो छुइए ही, यानी बढ़ाना ही है, कम ना हो। और आप तो कहेंगे अरे सबको यही चाहता कि उसके कम ना हो, हमेशा बढ़ें। तो हाँ, ये बात तो मैं भी कह रहा हूँ, लेकिन उसके लिए आप रेगुलर प्रैक्टिस करते रहिए और रेगुलर मॉक भी देते रहिए। और बाकी एक वीडियो मैं आपके लिए ये बनाऊंगा कि क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करें। अटेम्प्ट करने का मतलब मैं ये नहीं बताऊंगा कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर ये है, यानी अगर आप 100 क्वेश्चन ही आ रहे हैं उसके बाद आपको क्या करना है, यानी आपको 100 क्वेश्चन या 80 क्वेश्चन आपको कंफर्म पता है, उसके बाद क्वेश्चन को हल करना चाहिए या नहीं। तो इसके लिए हम लोग एक सेपरेट वीडियो अलग से लाएंगे कि क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करें। यानी अगर हमें 80 से 90 क्वेश्चन भी क्लियर आ रहे हैं तब भी हम लोग कट ऑफ को कैसे क्लियर करेंगे, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो लाऊंगा। तो उस वीडियो को पाने के लिए आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जैसे ही वह वीडियो अपलोड हो जाए आपके सामने तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए।
क्योंकि देखिए, जो एक एवरेज तैयारी करने वाला बच्चा होता है उसको लगभग 80 से 90 क्वेश्चन ही मतलब एग्जैक्ट आते हैं कि मतलब वो इसमें एकदम श्योर रहता है कि हाँ इतने मेरे सही हैं। या आप 100 भी मान सकते हैं कि 100 क्वेश्चन में एकदम उसे श्योरिटी रहती है कि 100 क्वेश्चन मेरे हर हाल में सही होंगे। लेकिन कुछ क्वेश्चन गलत भी तो होंगे और अगर गलत हुए तो वो माइनस मार्किंग में नेगेटिव हो जाएंगे या कट जाएंगे। तो यानी अगर हम लोग 80 से 100 क्वेश्चन भी कर लेते हैं, उसके बाद वाले क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, इसके ऊपर वो वीडियो आएगी। क्योंकि 100 से ज़्यादा जिसको क्वेश्चन आते हैं वो तो भाई बहुत ब्रिलियंट है, लेकिन कुछ बात होती है एलिमिनेशन की और कुछ बात होती है प्रैक्टिस की, और कभी-कभी दिमाग भी काम कर जाता है क्वेश्चंस को एलिमिनेट करने में या सॉल्व करने में। और जो पिछली बार मैंने लगभग 222 नंबर प्राप्त किया था तो वो भी मैंने इसी बेसिस पर प्राप्त किया था, क्योंकि मुझे भी मतलब जिनमें श्योरिटी थी वो लगभग 100 क्वेश्चन के आसपास मुझे श्योरिटी थी कि हाँ ये मुझे आते हैं और ये मेरे सही होंगे। फिर मैंने कैसी टेक्निक लगाई, कैसा तरीका लगाया, आप जिसे बोलते हैं तुक्का, मैंने तुक्का कैसे लगाया, उस तुक्के को मैं उस वीडियो में डिस्कस करूंगा कि कैसे आप तुक्का लगाएं और सही तुक्का कैसे लगाएं। भाई एक होता है तुक्का लगाना कि ठीक है कुछ भी मार दिया, यानी जय माता दी कर दिया, ए को टिक कर दिया, फिर जय माता दी बी को टिक कर दिया। तो देखिए ऐसे नहीं करना है। अगर आप दिमाग लगा के तुक्का भी लगाते हैं ना तो वो आपका तुक्का भी सही होगा। और उसके लिए आपको पूरा टेक्निक, पूरा प्रोसेस पता होना चाहिए कि कैसे तुक्का लगाएं या कैसे उस ऑप्शन को सिलेक्ट करें जो ज़्यादा अप्रोप्रिएट हो। तो यहाँ यही बात है कि सबको पूरे क्वेश्चन नहीं आते हैं, सब लोग गेस वर्क ट्राई करते हैं और ट्राई वो अपने दिमाग से करते हैं, अपनी प्रैक्टिस के भरोसे पर करते हैं। तो गेस वर्क कैसे काम करता है या गेस वर्क कैसे करना है, इसके लिए अलग से वीडियो आएगा। बाकी आप लोग जो स्टैंडर्ड कट ऑफ है वो आप 110 से 115 के बीच में, एक मतलब क्वेश्चन के बीच में मान सकते हैं और इसी के हिसाब से आप तैयारी करिए। और अगर इतने के बीच में रहते हैं तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। और बाकी यूपी पुलिस से जुड़ी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल से अभी कनेक्ट हो जाएं, सब्सक्राइब कर लें। और मेरा एक टेलीग्राम चैनल है BajrangiStudyPoint से, आप उससे भी कनेक्ट हो सकते हैं। कमेंट बॉक्स में मैं उसको पिन कर दूंगा और आप वहां से जाके कनेक्ट हो सकते हैं, टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। जो भी अपडेट, जो भी क्वेश्चन कुछ होता है तो टेलीग्राम पे शेयर कर दिया जाता है। तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएं ताकि भविष्य की अपडेट आप सब तक पहुंचती रहें। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। कट ऑफ आप यही मान के चलिएगा कि लगभग 215 से 225 के बीच में आपकी कट ऑफ रहने वाली है, क्योंकि ये नंबर बहुत होता है और ये नंबर तब बहुत होता है जब दो घंटे का ही समय हो, उसमें आपको 150 क्वेश्चन करने हो। ये देखिए, ये आसान काम नहीं है। लोगों को लगता होगा कि अरे यार इतना नहीं जाएगी, इससे ज़्यादा जाएगी। लोग कहते हैं अरे नहीं 240 जाएगी, वो तो 240 तब जाती है ना जब करना पड़ता है, तब पता चलता है कि 240 कैसे जाएगी। और लिमिटेड टाइम में 150 क्वेश्चन करने हैं, प्रेशर भी झेलना है, मैथ रीजनिंग के क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं। मतलब पहली बात तो यही होता है कि रीजनिंग या मैथ्स के क्वेश्चन छूट ही जाते हैं, तो सब तक पहुंचना भी अपने आप में एक बड़ी बात होती है। तो आप 215 से 225 एकदम सेफ जोन मानिए और ये पूरा सेफ स्कोर है। अगर आप इतने के बीच में रहेंगे तो आप पूरी तरह से सुरक्षित हैं। तो फिलहाल वीडियो में यही है। आगे की अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।
ताकि भविष्य में आप सबको अपडेट मिलती रहे। तो उम्मीद है कि आपको यह वीडियो समझ आया होगा और थोड़ा बहुत रिलेवेंट लगा होगा, क्योंकि आपने भी ऐसा झेला होगा और मैंने भी ऐसा इसलिए बताया क्योंकि मैंने इसको महसूस किया है, क्योंकि भाई मैंने भी तो पेपर दिया है और डेढ़ सौ क्वेश्चन मैंने भी फेस किए हैं और उसी दो घंटे में। तो हर चीज़ का प्रेशर होता है, हर चीज़ वहाँ पर मैटर करती है। तो जो कट ऑफ बताई है, कट ऑफ उसी के बीच में रहेगी, मतलब उससे कम हो सकती है लेकिन ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि वो भी एक बहुत अच्छा आंकड़ा है। और तब जब दो दो स्टेजेस हों एग्जाम की, एक तो रिटन है, दूसरा फिजिकल या मेडिकल आप कह सकते हैं, तो आप वो बिल्कुल सेफ जोन में रहेंगे अगर आप बताए हुए कट ऑफ पर फोकस रखते हैं, उसी को स्टैंडर्ड मान के चलते हैं। तो अब मैं इस वीडियो में आपसे विदा लेता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।